Hi guys, my name is Fayaz, FD mobiles में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ मैकेनिक कंपनी का एक प्रोडक्ट जो कि है मल्टीमीटर है। ये जो कि बहुत ही बेहतरीन मल्टीमीटर मुझे लगा। तो चलिए हम इसका साइड बाय साइड ओवरव्यू देखते हैं और फिर बाद में इसे unboxing करते हैं। तो यहाँ पे देखिए साइड में उसका जो कौन-कौन सा ऑप्शन है मीटर में वो यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, ये आप देख ही पा रहे होगे। और इसके बैक साइड में कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे देखिए 100% ओरिजिनल जेन्युइन प्रोडक्ट है। उसका देखिए क्यूसी पार्ट्स का भी सर्टिफाइड है ये। और यहाँ पे कौन सा मॉडल है वो भी लिखा हुआ है एस वन वी ट्वेंटी, ये जो मॉडल नंबर है। बैक साइड में इसका क्यू आर कोड है। और ये देखिए यहाँ पे क्लियरली मेंशन है कि ये कॉम्पैक्ट मल्टीमीटर है। जो ज़्यादातर आते हैं बल्कि मल्टीमीटर, उससे ये कहीं ज़्यादा कॉम्पैक्ट है, तो आप आसानी से इसे कैरी कर पाओगे। तो चलिए हम इसे unboxing करते हैं। तो ये देखिए पहले इसके सेल निकल गए। ये कोई भी बैटरी वाला नहीं है, ये सेल वाला है ये मल्टीमीटर। और ये देखिए पैकेजिंग में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ट्रांसपोर्ट में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो हम इसे साइड में रखते हैं, उसके देखते हैं। ये है जो कि उसका जो केबल है, जो वायर आते हैं जो चेकिंग करने के, वो है। ये भी मुझे बहुत सही क्वालिटी में लगे। और ये एक्स्ट्रा केबल भी है। इसका क्या क्या इसका क्या उपयोग होता है मैं आपको आगे की वीडियो में बताऊंगा। और ये देखिए यहाँ पे ज्ञान की बातें, पुस्तक है, मक्खी मच्छर में लिखी हुई है, जिसे समझ में आए वो पढ़ सकता है और चेक कर लेना, और तो कुछ भी नहीं है। तो हम इसे अब साइड पे रखते हैं। चलिए ये हमने साइड में कर दिया। इसका पैकेजिंग मुझे पर्सनली सही लगा। जो आप ट्रांसपोर्टेशन में कहीं से भी मंगाते हो तो आपका मीटर ख़राब नहीं होगा, वो आसानी से आ जाएगा। और देखते हैं कुछ और तो रह तो नहीं है, नहीं खाली है पूरा। चलिए तो हम इसे निकालते हैं। ये हमारा मीटर अभी ऑन नहीं है। ये जो बैक साइड है लाइट है, और ये एनसीवी का भी ऑप्शन दिया है, जिसे एनसीवी नहीं मालूम है मैं आपको बताऊंगा इसका क्या यूज़ होता है। तो चलिए हम इसे अब बैटरी उसके अंदर फिट करते हैं और इस अपने मीटर को हम चालू करते हैं। देखिए इसके मीटर, ये जो मीटर है, ये जो मीटर है देखिए इसके ऊपर एक एक्स्ट्रा कवर भी दिया हुआ है मैकेनिक ने, वो, वो मुझे बहुत ही ज़्यादा सही लगा। तो ये हमारा कवर देखिए आसानी से निकल गया है। और उसका जो बैक साइड है देखिए मैं आपको पहले कवर बता दूं, उसका जो क्वालिटी है वो बहुत सही है। जो आपका मीटर गिर भी गया, गया तो भी कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए तो हम इसे अब फटाफट से बैटरी को इंस्टॉल कर देते हैं।
तो ये हमारा बैटरी परफेक्ट इंस्टॉल हो गया है, आप देख ही पा रहे होगे। तो हम इसे अब इंस्टॉल कर देते हैं। और हाँ, मैं आपको ये बात बता दूं, जो आपको कम कीमत में ये जो मीटर चाहिए तो आपके लिए ये बेस्ट मीटर है, जो कि मैकेनिक का मॉडल नंबर है वी ट्वेंटी, सॉरी वन ट्वेंटी इसका मॉडल नंबर है। जो आपको परचेस करने में तकलीफ भी होगी तो मैं आपको इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आप वहाँ से भी आप परचेस कर पाओगे। तो हमारा पूरी तरह से ये देखिए मीटर इंस्टॉल हो गया है, चालू हो गया है, वर्क होना स्टार्ट हो गया है। अभी स्टार्ट होने से पहले मैं आपको ये जो मीटर जो वायर है उसका आपको मैं बिल्ड क्वालिटी बता देता हूँ। तो चलिए हम इसे फटाफट से निकालते हैं। और ये देख ही पा रहे होगे आप वीडियो में कि इसका जो केबल है उसी के साथ ही आया है, और ये भी बहुत ही बेहतरीन मुझे लगा। ये फर्स्ट टाइम मैं देख रहा हूँ कि इतना बेहतरीन उसके साथ वायर भी आते हैं उसके मीटर। ये देखिए इसका जो नॉक भी है, फ्लूक में जो फ्लूक आता है, फ्लूक कंपनी का भी मीटर आता है, वो पाँच पाँच हज़ार का आता है, उससे भी ये सही मुझे क्रॉप वायर लगे जो उसके साथ आते हैं ये। तो चलिए हम इसे अब स्टार्ट करते हैं, चेक कर लेते हैं हम। तो रेड वाला पोर्शन देखो रेड में जाएगा और ब्लैक वाला पोर्शन ये कॉमा में जाएगा। देखिए परफेक्टली फिट हो गया हमारा ये मीटर, परफेक्टली ये हमारे फिट हो गए क्रॉप वायर। तो ये जो है जो ऑप्शन है मल्टीपल ऑप्शन है, मैं आपको जूम करके बताता हूँ, इसमें सब मल्टीपल ऑप्शन है। तो चलिए हम इसे बजर के ऑप्शन पर रखते हैं, फिर ये हर्ट्स गीगा हर्ट्स पे है, फिर उसके बाद में एम्पियर्स है, ऐसे मल्टीपल ऑप्शंस है जो आप यूज़ कर पाओगे। जो यूज़ करते हैं उन्हें मालूम ही होगा। तो चलिए हम एक बार आपको बता दूं एनसीवी। चलिए तो हम एनसीवी का जो ऑप्शन दिया हुआ है उसे हम चेक करते हैं। तो ये देख लिया, मैं आपको पहले मैं इसको जूम करता हूँ। एनसीवी का ऑप्शन चेक करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो है हम पहले अपने इसको ग्राउंड पे रखते हैं और उसके बाद में देखते हैं हमारा बज़र बजता है कि नहीं बजता है। तो चलिए हम उसका पहले बज़र चेक कर लेते हैं। तो ये हमारा बज़र परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो चलिए हम इसे फटाफट से अब एनसीबी के ऑप्शन पे ले जाते हैं। और ये देखिए जो वायर आप देख पा रहे हो उसमें से वोल्टेज आ रहा है। तो जो वोल्टेज आएगा और एनसीबी के ऑप्शन पे आप रखोगे और जो वो वायर जो है ऊपर जो सेंसर दिया हुआ है आप स्क्रीन पे देख ही पा रहे होगे, वो स्क्रीन पे जैसे ही आप टच करोगे तो उसका जो वोल्टेज का वेव्स है उसको सेंस करेगा, डिटेक्ट करेगा और फिर बाद में आपको बज़र से आपको नॉलेज देगा, यानी बीप का साउंड आएगा। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और, और कौन से टूल के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करना। और हाँ, एक बात बता दूं, इसका जो आपको फुल रिव्यू चाहिए तो हमें कमेंट में कमेंट ज़रूर करना। Thanks for watching.